नमस्कार दोस्तों, आ, मैं फिर दोबारा से आ गया हूँ एक और वीडियो लेकर आपके लिए सोम का, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, है ना। और मोस्टली क्या होता है कि बहुत सारे स्टूडेंट इसी पे ध्यान नहीं देते और मैक्सिमम स्टूडेंट को इस टॉपिक में दिक्कत आती है। तो मैं आपको बता दूं कि इस टॉपिक से रिलेटेड जो थ्योरी है वो मैं आप, आप आपको आज कंप्लीट कराऊंगा। और थ्योरी के बाद जो इसके रिलेटेड न्यूमेरिकल होंगे, है ना, चाहे वो सिंपल सपोर्टेड बीम से हो, चाहे वो कैंटिलीवर से हो, और चाहे उसमें हम पॉइंट लोड लगाएं, चाहे उसमें यूडीएल लोड लगाएं, हम कोई सा भी लोड लगाएं, तो सारे के सारे न्यूमेरिकल कैसे हमें करने हैं, कितने सिंपल तरीके से करने, वो मैं आपको सिखा दूंगा, ठीक है। तो आप कोई भी एक बड़ा से बड़ा numerical within ten minutes complete कर सकते हो, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। Okay, so now I am going to start of the session and please like and share this session. Okay, और जिन लोगों ने अभी यूट्यूब ओपन किया हो तो यूट्यूब में पहले वो लॉगिन कर लें और लॉगिन करने के बाद सब्सक्राइब कर दें। ओके, तब वीडियो वीडियो का आगे चलाएं। ओके, ठीक है, तो हम चलते हैं आगे अभी। Strength of materials and topic is that beams and its type, and second one is that shear force and, and shear force and bending moment diagram. Okay, so जैसे दिख रहा है आपको कि हम लोग यहाँ सिंपल सपोर्टेड बीम देख रहे हैं, उसी के अकॉर्डिंग हम डिजाइन करेंगे अभी आके। तो कंटेंट है मेरा आज का concept of beam, types of beams, types of loading on beam and concept of end support, चाहे वो रोलर हो, हिंज हो या फिक्स हो। अगला है आपका concept of bending moment and shear force, and next one is that SFD and BMD for cantilever and simple supported beams, and last one is that point of contraflexure. तो ये हम चीज़ें आज डिस्कस करेंगे और इनके बारे में जानेंगे। और नेक्स्ट क्लास जो मेरी सोम की होगी उसमें मैं इन सबका न्यूमेरिकल पोर्शन आपको कंप्लीट कराऊंगा। ओके, तो जिन लोगों ने अभी भी लाइक नहीं किया है वीडियो को, पहले वो लाइक करें और सब्सक्राइब करें चैनल को। ओके, चैनल को सब्सक्राइब करने से ये होगा कि आपको जो अगला वीडियो का नोटिफिकेशन होगा वो आपको टाइम से मिल जाएगा। नोटिफिकेशन होना इसलिए ज़रूरी होता है कि ताकि हमसे कोई चीज़ मिस ना हो, क्योंकि यहाँ क्या होता है कि कोई भी टॉपिक आपको मिस हो गया तो आप उसको आगे समझ नहीं पाओगे, दिक्कतें आती हैं। ओके, सबसे पहले आ गया बीम। तो मैं आपको बता दूं बीम क्या होता है। कोई भी एक स्ट्रक्चरल मेंबर, कोई भी ऐसा मेंबर जो कि वर्टिकल या ट्रांसवर्स लोडिंग के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है, जो कि ट्रांसवर्स लोडिंग के लिए यूज़ किया जाता है, that type of system is known as beam. So there are various types of beam are used according to their use, according to their need, कि हम जैसे जैसे तरीके का ज़रूरत पड़ता है वैसे वैसे तरीके का हम बीम का यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ बहुत सारे टाइप की अलग अलग आपकी बीम्स हैं जो हम बात करेंगे उनके बारे में। तो और बीम को क्लासीफाई करने के लिए या बीम को बोल सकते हैं करेक्टराइज करने के लिए उनकी प्रोफाइल के, उसकी लेंथ के या उसके मटेरियल के अकॉर्डिंग उनको कैटेगराइज किया जाता है, ठीक है। और बीम एक सिंपली ऐसा मेंबर है जो कि शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट दोनों को रेसिस्ट करने के लिए, झेलने के लिए यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो डायग्राम में आप देख रहे होंगे टाइप्स ऑफ बीम, तो वही टाइप्स ऑफ बीम को हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्लाइड में इनको क्या है हम एलोबरेट करेंगे सिंपली अलग-अलग तरीके से, ओके। तो यहाँ सबसे पहले आपको आता है टाइप्स ऑफ बीम में simple supported beam. Simple supported beam मतलब ये कि कोई भी एक बीम, कोई भी एक बीम जो कि आपने सिंपली टेक दिया है किन्हीं दो सपोर्ट पे, किन्हीं दो सपोर्ट पे सिंपली टेक दिया है। अब ये सपोर्ट चाहे कैसी भी हो, ठीक है, चाहे वो हिंज सपोर्ट हो, चाहे वो रोलर सपोर्ट हो, ठीक है, तो सपोर्ट चाहे कैसी भी हो, यदि मैं सिर्फ एक सिंपली एक बीम को ऐसे टेक दिया है और इस बीम पर मैं लोडिंग कर रहा हूँ, तो that type of beam is known as simple supported beam, okay. बात समझ में आ रही है ना। और इसमें क्या होगा, जो सपोर्ट होंगी वो क्या करेंगी, सपोर्ट हमेशा आपकी इस बीम को हॉरिजॉन्टल केस में रखने के लिए, हॉरिजॉन्टली रखने के लिए यूज़ की जाती हैं, ठीक है। और इस बीम में आपका शियर स्ट्रेस और बेंडिंग मोमेंट दोनों ही काम करते हैं, ऐसी बात नहीं है काम नहीं करते। जब हम लोडिंग करेंगे, जब हम कोई भी लोड लगाएंगे पी वन पी टू, तो क्या होगा, इन P one P two load के अकॉर्डिंग, या डब्ल्यू वन डब्ल्यू टू बोल सकते हैं इनको, इनके अकॉर्डिंग इनमें यहाँ शियर फोर्स, जहाँ फोर्स लगता है वहाँ शियर फोर्स, और इनके अकॉर्डिंग ये क्या होगा, थोड़ा सा बैंड होगी, तो यहाँ बेंडिंग मोमेंट आपका जनरेट होता है, ठीक है। तो वो चीज़ तो हमेशा इसमें लगती ही है। अगला आपका आता है कंटिन्यूस बीम। तो देखिए सिंपल सपोर्टेड बीम में क्या होता है कि हम जो आ, आपका बीम लेते हैं उस बीम में सिर्फ दो ही सपोर्ट यूज करते हैं, उसमें सिर्फ दो ही सपोर्ट यूज करते हैं दोनों कॉर्नर पे, ठीक है। मगर यदि मैं दो से अधिक सपोर्ट का यूज कर रहा हूँ, if I am using more than two supports in a beam, so the such type of beam is known as continuous beam. Simple supported beam की तरह ही है, उसी का पार्ट है, और हो सकता है कि इसमें आपने हिंज सपोर्ट किया हो, रोलर सपोर्ट किया हो, है वही, मगर क्या है नंबर ऑफ सपोर्ट्स का आप यहाँ करोगे दो से तीन चार पाँच कर दोगे, ठीक है। If we are, if we are using more than two supports in a beam, then such type of beam is known as continuous beam, okay. जैसा कि आपको डायग्राम में यहाँ दिखा रहा है, डायग्राम में आपको देख रहे हैं ना, आपके चार सपोर्ट लगा रखा है, एक यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ, ठीक है। एक्चुअली इनका आपने देखा होगा कि जो ब्रिज वगैरह होते हैं, तो ब्रिज वगैरह में क्या होता है, उनको सपोर्ट देने के लिए हम लोग क्या करते हैं, कई सारे अलग-अलग सपोर्ट उसमें लगा देते हैं, चाहे उसमें वो बीम का लेंथ कितना भी हो, उससे मतलब नहीं है, हम वहाँ सिंपल सपोर्ट ना करके उन्हें कंटिन्यूस सपोर्ट दे देते हैं, तो कंटिन्यूस बीम उनका नाम हो जाता है, ओके।
अगला आपका है ओवर हैंगिंग बीम। ओवर हैंगिंग मतलब देखिए, जैसे कि आप लोगों ने सबसे बेस्ट एग्जांपल है कि आपने अपने घर का छज्जा देखा हो, छज्जा है ना। तो यदि हम क्या करते हैं कि जैसे कि हमारा एक दीवार यहाँ पर है, एक दीवार हमारा यहाँ पर है, हम इसके ऊपर गार्डर लगाते हैं तो गार्डर को थोड़ा बाहर निकाल देते हैं, थोड़ा सा बाहर निकाल देते हैं यहाँ तक, ये थोड़ा सा बाहर निकाल दिया, ठीक है। यदि ये गार्डर पूरा एक ही है, यदि ये गार्डर पूरा एक ही है, ये एक ही है, तो क्या होगा, इस टाइप की यदि सपोर्ट बनती है, इस टाइप की यदि आप बीम यूज करते हो तो such type of beam is known as overhanging beam. Overhang मतलब बाहर निकली हुई बीम, ठीक है, सपोर्ट से बाहर निकली हुई बीम को हम ओवर हैंगिंग बीम कहते हैं। ये हो सकता है कि आपका सिंगल साइड ओवर हैंगिंग हो, हो सकता है कि आपका ये बोथ साइड ओवर हैंगिंग हो। मैंने यहाँ भी बाहर निकाल दिया हो और इधर भी बाहर निकाल दिया हो, तो दोनों साइड ओवर हैंगिंग भी हो सकता है, ठीक है। अगला आता, आता है आपका कैंटिलीवर बीम। तो कैंटिलीवर बीम में क्या होता है, कैंटिलीवर बीम में हमारा जो बीम होता है, इस बीम का, इस बीम का एक एंड, ये बीम का एक एंड जो है हमारा इस दीवार से फिक्स होता है इस तरीके से, और दूसरा एंड मेरा क्या होता है, ये वाला एंड हमारा फिक्स होता है और ये क्या होता है, ये वाला एंड हमारा फ्री होता है। तो जब किसी बीम में आपका एक एंड फिक्स और एक एंड फ्री हो तो उस टाइप की बीम को आप बोलते हैं कैंटिलीवर बीम, कैंटिलीवर बीम, ठीक है। जैसे आपको डायग्राम में दिखाया हुआ है, यहाँ पर डायग्राम में आप लोग देख सकते हो कि ये आपका कैंटिलीवर बीम है, ये वाला इस सिरा आपका फिक्स है और इधर वाला सिरा इसका फ्री है, ओके। तो जनरली ये भी आपका बीम जो है ट्रस वगैरह में या ब्रिज वगैरह में इसका यूज किया जाता है अलग से। अगला आपका आता है फिक्स बीम। देखिए ये सिंपल सपोर्टेड बीम का ही पार्ट है, अलग से कुछ नहीं है। सिंपल सपोर्टेड बीम में क्या होता है कि हमारी जो बीम होती है, हमारी जो बीम होती है उसको हम जस्ट बस अपने सपोर्ट पर टेक देते हैं, ऐसे करके सपोर्ट दे देते हैं। यदि मैं इनको सपोर्ट देने के साथ साथ क्या करूं, फिक्स कर दूं यहाँ पर, यदि मैं दोनों तरफ क्या करूं, दोनों एंड को फिक्स कर दूं, जैसे कि हम घरों में गार्डर लगा देते हैं उस तरीके से, तो क्या होगा, इस टाइप की जो बीम होगी आपकी वो कहलाएगी फिक्स बीम, ठीक है। जब दोनों सिरे उसके फिक्स हों तो वो क्या कहलाएगी, फिक्स बीम कहलाएगी, ओके। तो ऐसे बीम्स में क्या होता है, ओनली जो सीयर फोर्स होते हैं या सीयर स्ट्रेस होते हैं वो तो इसमें होते हैं, मगर बेंडिंग मूवमेंट या मूवमेंट इसमें बिल्कुल ना के बराबर होते हैं और नहीं भी होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका है ट्रस बीम। तो ट्रस बीम में क्या होता है कि हम यहाँ सिंपली क्या होता है, बहुत सारे बीम्स को आपस में कंबाइंडली, मान लीजिए एक बीम मेरा ये है, है ना, एक बीम मेरा ये है, दो बीम है, और इन दोनों बीम को मैं क्या करूँ, स्ट्रक्चर के थ्रू जॉइंट कर दूँ ऐसे करके, कुछ भी मतलब चाहे मैं एल शेप में या टी शेप में या ऐसे क्रॉस सेक्शन शेप में तो इस तरीके से मैं ऐड कर दूँ, क्या होगा, ये मेरा स्ट्रक्चर जो कहलाएगा, ये मेरा जो स्ट्रक्चर आप लोग देखते हो पुल वगैरह में आपने देखा होगा लोहे के जो पुल बने होते हैं, तो वो स्ट्रक्चर बोलाता है आपका ट्रस बीम। इसे हम क्या बोलते हैं, ट्रस बीम बोलते हैं। इसे एक्चुअली इसको सिंपली ट्रस भी बोला जाता है, ठीक है। अब आता है आपका types of beam according to shape और क्रॉस सेक्शन की बात करें। देखिए तो जो शेप होती है बीम की वो शेप हो सकती है आई शेप हो सकती है, ठीक है, आई शेप आई शेप हो सकती है, ठीक है। दूसरा आपका हो सकता है कि ये आपका टी शेप का हो, जैसे आप लोग देख रहे हो डायग्राम में, हो सकता है कि सी शेप का हो, सी शेप ऐसा होता है जो, ठीक है, ऐसा वाला शेप का, सी शेप का हो सकता है, ये आई शेप का हो सकता है, आई काट बोलते हैं हिंदी में से, I section, और ये टी सेक्शन शेप का है, टी शेप का, ऐसे करके आपने ये सिंपली बना रखा हो, जैसे गार्डर का शेप होता है ना, वैसे ये वाला गार्डर का शेप हो गया, शेप हो गया। ऐसे टी शेप में भी गार्डर आपको मिल जाते हैं, सी शेप में भी आपको गार्डर मिल जाते हैं, तो ऐसी बीम भी आपके मार्केट में अवेलेबल हैं, ठीक है, कन्फ्यूजन की ज़रूरत नहीं है। अब आता है अकॉर्डिंग टू इक्विलिब्रियम कंडीशंस। तो ये दो टाइप की होती हैं, स्टैटिकली डिटरमाइंड और स्टैटिकली इनडिटरमाइंड। तो स्टैटिकली डिटरमाइंड का मतलब ये होता है यहाँ पर कि जो बीम्स इक्विलिब्रियम कंडीशंस को फॉलो करती हैं, जो बीम्स में जो सपोर्ट का रिएक्शन फाइंड करने के लिए हम सिंपल इक्विलिब्रियम कंडीशंस को फॉलो कर लेते हैं, ठीक है, जहाँ पर आपका summation of all forces zero होता है हॉरिजॉन्टल कंडीशन में, जहाँ पर सारे वर्टिकल मूवमेंट या वर्टिकल फोर्स या जो भी मूवमेंट लगाते हैं उन सबका जो आपका कहते हैं ना समायोजन जो होता है वो शून्य होता है, तो ऐसी बीम्स को हम बोलते हैं स्टैटिकल डिटर्मिनेंट बीम। मगर ऐसी बीम जिनको हम डायरेक्टली किसी भी इक्विलिब्रियम कंडीशंस को फॉलो ना करा पाएँ, या हम उनके कह सकते हैं कि उनमें जो कुछ ना कुछ वर्क हो रहा हो, या कह सकते हैं कि उनका जो सबमिशन ऑफ ऑल फोर्सेज हो या सबमिशन ऑफ ऑल मूवमेंट्स हो वो जीरो ना हो, तो ऐसी बीम बोलते हैं हम इसको, क्या बोलते हैं, स्टैटिकली इनडिटर्मिनेट बीम, ठीक है, स्टैटिकली इनडिटर्मिनेट बीम। और पहली वाली क्या बोलते हैं, स्टैटिकली डिटर्मिनेट बीम, ओके। तो आगे चलते हैं इसके लिए। अब आता है आपका टाइप्स ऑफ लोड। तो अगला टॉपिक आपका इसमें है क्या, टाइप्स ऑफ लोड। तो टाइप्स ऑफ लोड में देखिए बेसिकली जो हम लोड होते हैं जो यूज करते हैं वो तो तीन टाइप के ही होते हैं। या तो होता है पॉइंट लोड, जिसको कंसनट्रेट लोड भी बोल देते हैं, कंसनट्रेटेड लोड भी बोल देते हैं। और दूसरा आपका होता है यूडीएल, जिसे बोलते हैं यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड, समान रूप से बटा हुआ भार। और तीसरा वाला होता है आपका यूनिफॉर्मली वेराइंग लोड या वेरिएबल लोड, ठीक है। तो इसको शॉर्ट में बोल देता हूँ मैं, तो ये होता है आपका शॉर्ट में हम बात करें तो पहला वाला हमारा होता है पॉइंट लोड, दूसरा वाला होता है मेरा यू डी एल और तीसरा वाला होता है मेरा U V L. U V L uniformly variable load, uniformly distributed load और ये पॉइंट लोड, ठीक है। इन्हीं के अलग अलग नाम है कि कंसंट्रेटेड लोड बोल दिया इसको, इसको समान रूप से बटा हुआ भार मतलब यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड लोड बोल दिया, शॉर्ट फॉर्म इसका यू डी एल हो गया, और ये यूनिफॉर्मली वेरिएबल लोड बोल दिया, बोल दिया इसको, और ये आपका यू वी एल हो गया, ठीक है। तो यहाँ बात करें हम, देखिए तो ये हम जो बीम देख रहे हैं बेटा, मैं मिटाता हूँ ये पूरा। तो हम जो बीम देख रहे हैं, यदि इस बीम पर मैं सिर्फ क्या करता हूँ, किसी एक पर्टिकुलर पॉइंट पर ही लोडिंग करता हूँ, पर्टिकुलर पॉइंट पर ही लोडिंग करता हूँ। हो सकता है कि मैं यहाँ force more than five six use कर रहा हूँ, मगर वो पॉइंट पर ही है, वो क्या है, पॉइंट पर ही काम कर रहे हैं। तो ऐसे फोर्स को बोलते हैं हम कंसनट्रेटेड फोर्स या कंसनट्रेटेड लोड, ठीक है। अगला होता है मेरा यू यू डी एल. तो यदि कोई बीम पर पर मिनट पर लेंथ पे, मतलब मैं बोल दूँ कि आपको कि 10 न्यूटन पर मीटर, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि हर एक मीटर पर 10 किलो न्यूटन का फोर्स लग रहा है, और ऐसा यदि फोर्स लग रहा है तो उसे बोलते हैं हम यू डी एल, समान रूप से बटा हुआ भार। कोई भी फोर्स को यदि हम किसी बीम पर बराबर बराबर बांट दें तो वो कहलाता है यू डी एल. तीसरा आपका है यूनिफॉर्मली बैरिंग वेरिएबल लोड। तो यूनिफॉर्मली वेरिएबल लोड में क्या होता है, आपका लोड की जो वैल्यू है, ये बीम यदि आपकी है तो लोड की जो वैल्यू है वो या तो इक्वली बढ़ती है या इक्वली कम होती है, ठीक है। तो इस टाइप की बीम को हम बोलते हैं, या इस टाइप की लोडिंग को हम बोलते हैं uniformly variable load. Okay, clear है बेटा? ये नोट कर लीजिएगा, नोट जरूर करो ना करना, सारी चीज़ें नोट करते रहोगे तो आपको दिक्कतें नहीं आएंगी आगे। अगला है types of supports. Types of support मैं आपको बता दूं कि हम जो मेजरली यूज करते हैं वो आपकी होती हैं रोलर सपोर्ट, पिन सपोर्ट, इसको हम हिंज सपोर्ट ही बोल देते हैं, हिंज हिंज सपोर्ट ही बोल देते हैं इसे हम। अगला आता है फिक्स सपोर्ट, जो आपने देखा कैंटिलीवर बीम में यूज़ किया था हमने, या फिक्स बीम में भी इसका यूज़ किए थे। और चौथा होता है सिंपल सपोर्टेड। तो सिंपल सपोर्ट में क्या होता है, बस जस्ट वो टिका होता है, ज़रूरी नहीं है कि वो ऐसा बना हो, हो सकता है कि वो ऐसा बना, ऐसा ही बना हुआ हो, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है सिर्फ उसका सिंपल सपोर्टेड का। बस क्या है वो उससे माउंट ना हो, ना उसमें कोई आपका पिन, पिन लगा हुआ हो और ना ही वो फिक्स हो उससे, बस उस पर जस्ट टिका हुआ हो, उससे कोई इसका Mechanical कनेक्शन ना हो। ओके, अगला आता है आपका concept of bending moment and shear force. देखिए बेंडिंग मोमेंट क्या होता है और शियर फोर्स क्या होता है किसी बीम में, तो वो थोड़ा क्लियर कर लीजिए। एक्चुअली जो बेंडिंग मोमेंट या शियर फोर्स की हम बात कर रहे हैं वो क्या होता है, जो हम लोडिंग करते हैं उस लोडिंग की हेल्प से जो उसमें फोर्स क्रिएट होते हैं, जो कि इस, जो कि उसको उस जगह से काटने का काम करते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि मैं एक बीम लेता हूँ, ये वाली, ये बीम ले लिया मैंने, और इस बीम को मैंने सपोर्ट दे रखा है यहाँ से, इस सपोर्ट सपोर्ट दे रखा है, और मैं यहाँ इस पर फोर्स लगा रहा हूँ। क्या कर रहा हूँ? फोर्स लगा रहा हूँ। तो यदि इन फोर्स की वजह से ये यहाँ से कट करे, कटने की प्रवृत्ति आए, ठीक है, तो क्या होगा, वो कहलाएंगे आपके शियर फोर्स। और जहाँ जहाँ हम फोर्स लगाते हैं वहाँ वहाँ शियर फोर्स हमें फाइंड करना ही होता है, ठीक है। तो होता क्या actually shear force? Shear force actually it is the algebraic sum of all vertical forces which are acting on the left side और right side of any cutting section, ठीक है। तो इस लेंथ ऑफ स्पैन में, इस लेंथ स्पैन में, मतलब इस लेंथ में हम कहीं भी कोई फोर्स लगाएंगे और वो उसके सेक्शन को काटने का काम करेगा, तो that is called shear force, okay. और सिमिलरली आपका बेंडिंग मोमेंट जो होता है, वो बेंडिंग मोमेंट क्या होता है कि उसको वो बेंड करने का काम करता है, ठीक है। ये भी आपका एल्जेब्रिक सम ही होता है, algebraic algebraic sum of all moments और forces of to left side और to right side of the section of cutting, okay. तो ये कहलाता है आपका बेंडिंग मोमेंट, ठीक है। तो ये आप नोट कर लीजिएगा कि what is bending moment and what is shear force, पूछ लिया जाता है मेजरली। और मैं बात करूँ भी ज़रा इसके फॉर्मूले की, देखिए यहाँ पर एक हमने सिंपल ले रखा है, प्रॉब्लम है, ठीक है, न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ ज़रा इसको। तो, तो हम यहाँ बात करेंगे अभी इसकी कि एक आपका जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है इसको हम देखेंगे ज़रा। और न्यूमेरिकल प्रॉब्लम में देखिए हम लोग जो बात कर रहे हैं, यहाँ पर मैंने एक सिंपल सपोर्टेड बीम लिया हुआ है ये, और सिंपल सपोर्टेड बीम का लेंथ मैंने मान लिया है कि एल लेंथ है, ठीक है। तो यहाँ इस पर डब्लू फोर्स लगाया हुआ है मिड ऑफ the length, बिल्कुल मिड में लगाया हुआ है, या फिर मान लेते हैं कि एक्स डिस्टेंस डिस्टेंस पे लगाया हुआ है यहाँ से। तो ये लेंथ आपका ए बी हो गया, ए बी लेंथ के बीच में हमने एक्स डिस्टेंस पर ए पॉइंट से एक्स डिस्टेंस पर कोई फोर्स लगा रखा है डब्लू। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हमें इस फोर्स के हेल्प से हमें निकालना होता है रिएक्शंस। तो आर ए और आर बी फाइंड करना होता है। यदि मैंने मिड में लगाया हुआ है तो क्लियर है कि वो दोनों तरफ बराबर हो जाएगा, डब्लू बाई टू हो जाएगा, डब्लू बाई टू दोनों तरफ हो जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद हमें निकालना होता है इसका शियर फोर्स। तो शियर फोर्स निकालने से क्या होगा, W by two, W by two दोनों तरफ हो जाएगा, बीच में कोई फोर्स इसमें डब्लू है तो वो क्या होगा, दोनों तरफ आधा आधा बट जाएगा, ठीक है। इसको हम निकालना बताएंगे आपको अगले अगली वीडियो में, इसको हम कैसे निकालते हैं वो बताएंगे। मैं सिर्फ आपको एक रूबरू करा रहा हूँ चीज़ों से, ठीक है। अगला आपका आता है, इसमें सेक्शन की बात करेंगे तो आपका जो ए और ए और सी सेक्शन जो है या सी और बी सेक्शन जो है, इनके बीच में बेंडिंग मोमेंट होता है। और बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम यहाँ पर क्या करते हैं, आ, उसकी लेंथ से बात करते हैं। और लेंथ में क्या करना होता है इसका कि जो आपका एक्स डिस्टेंस है, मैंने जो एक्स डिस्टेंस लिया, तो यदि इनिशियली मैं एक्स बराबर क्या लूँगा, जीरो लूँगा, तो क्या होगा, बेंडिंग मोमेंट भी मेरा जीरो होगा। मगर एक्स बराबर मैं एक्स लूँगा तो क्या होगा, उसकी वैल्यू कुछ होगी, उसकी वैल्यू कुछ होगी। तो हमें यहाँ से फार्मूला मिलता है आर ए इंटू एक्स, मतलब आर ए क्या हुआ, आर ए आपका रिएक्शन हुआ, आर ए आपका रिएक्शन हुआ मतलब फोर्स हुआ, और एक्स क्या हुई, एक्स उसकी डिस्टेंस हुई। तो आर ए इंटू एक्स आपका डिस्टेंस हो गया into W into X minus L by two, ठीक है, W into X minus L by two, ये निकाल देंगे हम लोग, ठीक है, क्लियर है। अब चलते हैं हम आगे अगले। देखिए यहाँ SFD और BMD के मैंने सिंपली आपको कुछ दिया हुआ है सबका कि देखिए यदि आपका कैंटिलीवर बीम है तो कैंटिलीवर बीम का जो शियर फोर्स डायग्राम बनेगा वो कैसा बनेगा और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनेगा वो कैसा बनेगा। यदि आपका बीम पर ये आपका सिंपल सपोर्टेड बीम पर यदि आपका पॉइंट लोड लगा है तो ये कंडीशन होंगी, यदि आपने यूडीएल लोड लगाया हुआ है तो कंडीशन कुछ ऐसी हो जाएगी, ठीक है। ऐसे ही सिंपल सपोर्टेड बीम पर यदि आपने पॉइंट लोड लगाया हुआ है तो शियर फोर्स ऐसा बनेगा और बेंडिंग मोमेंट ऐसा बनेगा, ठीक है। ये इस पर न्यूमेरिकल, इस पर क्वेश्चन आते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन इस पर आते हैं कि यदि हम लोग पॉइंट लोड लगा रहे हैं सिंपल सपोर्टेड बीम पर तो उसका शियर फोर्स कैसा होगा, तो रेक्टेंगुलर शेप में होगा, ठीक है। और यदि हम बात करें कि उसका कि हम कोई फोर्स लगा रहे हैं, पॉइंट लोड ही लगा रहे हैं, तो उसका जो आपका वो बनेगा बेंडिंग मोमेंट बनेगा तो उसका वैल्यू, उसका शेप कैसा होगा, तो वो ट्रायंगुलर शेप का होगा। जबकि यहाँ पैराबोलिक शेप है, यहाँ ट्रायंगुलर शेप है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है आपका कि हम फोर्स कैसा लगा रहे हैं, ठीक है। ऐसे ही हम यदि कोई सिंपल सपोर्टेड बीम पर हम फोर्स लगा रहे हैं यूडीएल तो कैसा बनेगा उसका, ठीक है। तो ये इसके अलग अलग हमारा शेप है, कभी कभी हमें शेप भी दे देता है, अलग अलग एक फोर्स दे देता है कि ये फोर्स लगा हुआ है आपका बीम पर तो इसकी शेप कैसी होगी, तो वो उसने चार पांच शेप दिया होगा तो उनमें से कोई एक शेप का उसमें आंसर होगा, ठीक है। Last one is that point of contraflexure. Point of contraflexure means, देखिए जब हम कभी एनालिसिस करते हैं बेंडिंग मोमेंट डायग्राम की, तो in case of analysis of bending moment diagram we can find the value of bending moment diagram positive और नेगेटिव इन बोथ वे, ठीक है। तो ऐसा हो सकता है कि हम यदि कोई पॉजिटिव और नेगेटिव साइन हम मिल रहे हैं हमें कभी एनालिसिस में बेंडिंग मोमेंट की में, तो जब हमारा कोई पॉइंट पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ जाता है, जब बेंडिंग मोमेंट का वैल्यू पॉजिटिव से नेगेटिव में जाता है या नेगेटिव से पॉजिटिव में आता है, जब वो साइन चेंज करता है, इसका मतलब क्या है, जब बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू साइन चेंज करती है तो साइन चेंज करने के टाइम पे जो पॉइंट होता है आपका, that point is called as point of contraflexure, ठीक है। A point is known as a point of contraflexure if it is a location where the bending moment is zero. मतलब It's change the sign, मतलब वो क्या कर रहा है, जीरो तभी होगा वहाँ पर जब वो उसके साइन चेंज हो रहे होंगे। जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको दो डायग्राम दिखाए हुए हैं, तो एक डायग्राम में देखिए इस वाले में यहाँ भी आपका साइन चेंज हो रहा है इस जगह पर और इस जगह पर, तो ये पॉइंट ऑफ contraflexure है जहाँ बेंडिंग मोमेंट साइन चेंज करता है, जहाँ बेंडिंग मोमेंट की वैल्यू जीरो होती है, that point is known as point of contraflexure. और similarly you can see that value और that point in this beam here, यहाँ भी इस बीम में यहाँ पर दो पॉइंट ऑफ contraflexure हैं। हो सकता है किसी बीम में दो हो, किसी बीम में एक ही हो, ये डिपेंड करता है, अ, लोडिंग पर, ये डिपेंड करता है हमारे एंड्स पर कि हमारी बीम का जो एंड है वो फिक्स्ड एंड है या नहीं, या फिर हमारी बीम के एंड वो हैं ओवर हैंग है या नहीं, ठीक है। तो मैक्सिमम ये ओवर हैंग और आपका जो बीम फिक्स होती हैं उनमें पाया जाता है। अदरवाइज कैंटिलीवर बीम में कोई पॉइंट ऑफ contraflexure नहीं होता, या सिंपल सपोर्टेड बीम में भी कोई पॉइंट ऑफ contraflexure नहीं होता। यदि मैं एक सिंपल सपोर्टेड बीम की बात करूँ और उसमें पॉइंट लोड लगा दिया, मैंने बोलूँ कि इसमें पॉइंट ऑफ contraflexure है या नहीं है, तो वहाँ भी पॉइंट ऑफ contraflexure नहीं होता, क्योंकि वहाँ बेंडिंग मोमेंट का साइन चेंज नहीं होता है, ठीक है। तो क्लियर है बेटा, आज के लिए सिर्फ इतना ही। आज के लिए हम, अ, सिर्फ और सिर्फ थ्योरेटिकली से समझेंगे, मगर नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसके न्यूमेरिकल पोर्शन को रूबरू कराऊंगा, न्यूमेरिकल हम कैसे इसके कंप्लीट कर सकते हैं वो सिखाऊंगा, ओके। तो thank you for watching my video and watching this video, and please share, subscribe this video to all. Subscribe इसलिए करना है बेटा ताकि आप लोगों को इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे और चीज़ें आपको लगातार रूबरू होती रहें, ठीक है। Thank you, thank you everyone.